कक्षा दसवीं के सभी बच्चे आज सीखेंगे a tiger in the zoo, मतलब एक बाघ जो कि चिड़ियाघर का है, या फिर कह सकते हो एक बाघ जो कैद है, उसके बारे में आज हम एक कविता के माध्यम से जानेंगे कि एक बाघ जो चिड़ियाघर में कैद है और एक बाघ जो खुले स्थानों में रहता है, उनमें क्या कंपैरिजन है और कवि क्या कहना चाहता है। इसके पहले हम देखते हैं कवि की कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें। देखिए, इसमें जो कवि हैं अपने वो जॉर्ज लेस्ली नॉरिस हैं, जिनका जन्म 21 मई 1921 को हुआ था और 6 अप्रैल 2006 तक ये रहे। ये पुरस्कार विजेता भी थे, वेल्स कवि और लघु कथाकार भी थे। उन्होंने ब्रिघम यंग यूनिवर्सिटी सहित ब्रिटेन और संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के शैक्षणिक संस्थानों में इन्होंने पढ़ाया भी है। और नॉरिस को युद्ध के बाद की अवधि के सबसे महत्वपूर्ण वेल्स लेखकों में एक माना जाता है और उनके साहित्य प्रकाशनों ने कई पुरस्कार जीते हैं। ये तो, तो इनकी एक शॉर्ट हिस्ट्री ऑटो इनकी बायोग्राफी जो भी थी, तो इनके विषय में तो आपने जान लिया, लेकिन ये इस कविता के माध्यम से आपको क्या संदेश देना चाहते हैं, क्या कहना चाहते हैं, उसको हम लोग देखते हैं। देखिए, इसमें बोला जाता है, पहले पैराग्राफ में आपको एक ऐसे बाघ के बारे में या ऐसे जानवर के बारे में बोला जा रहा है जो कि पिंजड़े में कैद है। तो ये कहता है, he stalks in his vivid spread. इसका मतलब, स्टाल्क का मतलब होता है अकड़ कर चलना, और विविड स्प्रेड्स का मतलब होता है सजीव पट्टियाँ या धारीदार पट्टियाँ। The few step his cage, एक जानवर, इसमें नाम नहीं खोला गया है बाघ का, लेकिन इसमें बताया जा रहा है एक जानवर जिस जो जिसके शरीर में पट्टीदार धारियाँ हैं, ऐसा जंतु जो पिंजरे में रहकर भी, फ्यू स्टेप माने कुछ कदम, ऑफ his cage माने अपने पिंजरे में, अपने पिंजरे में रहकर भी कुछ कदम अकड़ कर चलता है। Own pads on wavell quiets, own pads माने जो उसके पैर हैं वो वेवेल माने वेलवेट की तरह हैं, क्वाइट माने शांत रूप से, इन his quiet raise, फिर भी वो अपने निस कदमों से, अपने कदमों के साथ में निश्चल क्रोध के साथ अपने पिंजरे के अंतर्गत कुछ कदम चलता है। फिर से देखिएगा, एक इसका मैं थोड़ा समरी आपको बता देता हूँ। एक बाघ जो कि पिंजरे में कैद है, वो पिंजरे में रहकर भी उसका जो स्वभाव है वो परिवर्तित नहीं होता, लेकिन फिर भी वो पहले से कुछ हताश कंडीशन में होता है, कुछ निराश कंडीशन में होता है, लेकिन फिर भी उसे जितनी भी जगह मिली है वो उतनी जगह में भी निश्चल क्रोध के साथ, मतलब क्रोध ना करते हुए भी अकड़ कर वो चलता है। और उसके पैर कैसे होते हैं? गद्दीदार होते हैं और वेलवेट की तरह होते हैं। अगला देखो इसमें, he should be lurking on shadow. He should be lurking in shadow का मतलब होता है, ही माने वह है, इसी बाघ के लिए आया है। He should be lurking माने वो घात लगा कर बैठता है। जैसे आपने देखा होगा जंगलों में कोई भी खतरनाक पशु होता है, वो घात लगाकर बैठता है और मौका लगने पर अपने शिकार को ले लेता है। स्लाइडिंग थ्रू आउट लॉन्ग ग्रास, और वे लंबी लंबी घासों से खिसकता हुआ नियर द वाटर होल, जहाँ जल स्रोत होता है, वेयर प्लम्प डियर पास, जहाँ से मोटे ताजे हिरणों का समूह गुजरता है। उसी शेर की बात कही गई कि यदि वो शेर पिंजड़े की जगह पर यदि खुले स्थानों पर होगा तो वो कैसा होगा। तो खुले स्थानों पर बोला गया है कि खुले स्थानों पर वह क्या करता है, लंबी लंबी घासों के बीच में घात लगाकर बैठता है। शैडो, शैडो भी दिया गया है ना इसमें, he should be lingering in shadow, घात लगाकर छिपकर बैठता है उस छाया में या छाया में। स्लाइडिंग थ्रू आउट लॉन्ग ग्रास, और उसी लंबी लंबी घास से धीरे धीरे खिसकते हुए नियर द वाटर होल, जल स्रोत के नज़दीक तक पहुंचता है। वेयर प्लम्स डियर पास, जहां से मोटे ताजे हिरणों का समूह गुजरता है। इसका एक अर्थ और भी निकल सकता है जिसे आप समझिएगा। ये तीसरे लाइन से बनेगा स्लाइडिंग थ्रू आउट लॉन्ग ग्रास, लंबी लंबी घासों से सरकते हुए, नियर द वाटर होल, पानी के पास से, वेयर पानी स्रोत के पास या तालाब के पास, वेयर प्लम डियर पास, जहाँ से हिरणों का समूह गुजरता है, इस बाघ को वहीं छुपे हुए घात लगाकर बैठा होना चाहिए। इसका अर्थ है। अगला देखिएगा, he should be snarling around house at the jungle edge. He माने वह, शुड बी स्नार्लिंग इसका मतलब होता है गुर्राना, अराउंड हाउस वे जंगलों के किनारे रहकर भी घरों के आसपास, जंगलों के किनारे रहकर भी घरों के आसपास गुर्राता हुआ नजर आता है। यदि वे खुले अवस्था में है तो जंगलों में रहने के बावजूद वे घरों के आसपास गुर्राता हुआ नजर आता है, क्रोधी स्वभाव में दिखाई देता है। बार्लिंग his white fence, बार्लिंग माने वो दिखाता है, क्या दिखाता है? हिट हिज वाइट फेंस, देखिए सफ़ेद सफ़ेद दांत इसके दिख रहे होंगे आपको, ये अपने सफ़ेद दांतों को दिखाता है या तीखे दंत को दिखाता है। हिज क्लेप्स, और अपने पंजों को प्रदर्शित करता है, या फिर वो अपने दांतों को और पंजों को दिखाता है।
टेरराइजिंग द विलेज, और इससे क्या करता है? टेरराइजिंग माने डराता है किसको? द विलेज, विलेज या विलेजर्स, गांव में रहने वालों को डराता भी है। फिर से इसी को देखिएगा, he should be snarling around house, वो घरों के आसपास, वो घरों के आसपास चारों तरफ गांव वालों को आतंकित करता है, गांव वालों को डराता है। कहाँ पे? एट द जंगल एज, जंगल के किनारे रहकर भी वो गुर्राते हुए पूरे गांव वालों को आतंकित करता है, पूरे गांव वालों को डराता है। Baring his white fangs, baring माने दिखाता है, his white fangs माने अपने सफ़ेद दांतों को, his clips माने और अपने पंजों को भी दिखाता है। वो डराने के लिए अपने दांतों को और अपने पंजों को भी दिखाता है। टेरराइजिंग द विलेज, और इस प्रकार गांव वालों को वो डराता है। बट मान लेकिन, ही locked in a concrete cell, लेकिन जब वो सीमेंट के पिंजरे में बंद हो जाता है तो हिज स्ट्रेंथ बिहाइंड बार, तो हिज स्ट्रेंथ माने उसकी शक्ति बिहाइंड माने पीछे चली जाती है, बार माने होता है सलाखों के कह सकते हो, पिंजड़े के कह सकते हो, तब उसकी शक्ति कहाँ चली जाती है? सलाखों के पीछे। Strolling the length of his cage, strolling का मतलब होता है शान के साथ चलना, लेंथ ऑफ केज माने पिंजरे के अंदर। उसकी शक्ति भले ही कम हो गई हो लेकिन वो फिर भी पिंजरे के अंतर्गत जितने भी लेंथ है, जितनी भी लंबाई है, जितनी भी जगह है, उसमें भी वो शान के साथ चलता है। और इग्नोरिंग विजिटर, इग्नोरिंग माने वो किसी को देखता नहीं है या फिर वो अनदेखा कर देता है, विजिटर्स माने देखने वालों को। इसका मतलब ये है कि जू में या चिड़ियाघर में जितने भी लोग उसको देखने आते हैं, जितने भी लोग घूमने आते हैं, उसे उन लोगों से कोई मतलब नहीं होता है। उसने जितनी जगह पाई है अपने पिंजड़े में, वो उतने जगह में भी टहलता रहता है, चलता रहता है लगातार। लास्ट पैराग्राफ है, he hears the last voice at night, वह अंतिम आवाज़ को रात में सुनता है। वो आवाज़ कैसी होती है? The patrolling car. Patrolling car का मतलब होती है लास्ट के टाइम पे जो भी पुलिस की कारें होती हैं या फिर जो भी वहाँ पे निरीक्षण करता हो, वो घूमता है और वो देखता है कि कोई जानवर या फिर कोई व्यक्ति कहीं फंसा तो नहीं है, तो वो लास्ट में इस कार की आवाज़ सुनता है। And stars with his brilliant eyes, और अपनी चमकदार आंखों से चमकदार सितारों को देखता है। And sorry start with his brilliant eyes, और अपनी चमकदार आंखों से at the brilliant star, star, और वो अपनी चमकदार आंखों से चमकदार सितारों को एकटक या लगातार देखता रहता है। मुझे उम्मीद है कि आपको पूरी कविता का समरी और अर्थ समझ में आया होगा। जितने भी बच्चों को नहीं समझ में आया हो एक बार मैं दोबारा बताता हूँ, फिर से देखिएगा।
He stalks in his webbed stride. Stalk का मतलब होता है अकड़ कर चलना। विविड स्प्राइट का मतलब होता है पट्टीदार धारियाँ। एक जानवर जिसके शरीर में पट्टीदार धारियाँ हैं वो अकड़ कर चलता है। कहाँ चलता है? The few step of his cage, अपने पिंजरे के अंदर। ओन पैड्स ऑफ वेबल क्वेट्स, जिसके पैर वेलवेट की तरह गद्दीदार हैं। इन हिज क्वाइट रेस, उन्हीं वो गद्दीदार कदमों से कुछ कदम चलता है। He should be lurking in shadow, he माने वह, should be lurking in shadow, इसका मतलब लिंकिंग मतलब होता है घात लगाना या छिपा होना। शैडो का मतलब होता है छाए में। स्लाइडिंग थ्रू आउट लॉन्ग ग्रास, लंबी लंबी घासों सरकते हुए। नियर द वाटर होल, पानी के स्रोत के नज़दीक। वेयर प्लम्ब डियर पास, जहाँ से मोटे ताजे हिरणों का समूह गुजरता है। तो इसका मतलब हुआ कि जो शेर है, जो चीता है, जो बाघ है, जिसके लिए बोला गया है, वो लंबी लंबी घासों से सरकता हुआ पानी के स्रोत के नज़दीक पहुँचता है, जहाँ पर हिरणों का समूह या मोटे ताजे हिरणों का समूह गुजरता है। वह वहीं कहीं घात लगाकर बैठा होना चाहिए। लिंकलिंग माने होता है घात लगाकर, शेडो माने छाए में। वह वहीं कहीं लंबी लंबी घासों के मध्य छिपा होना चाहिए या फिर घात लगाकर बैठा होना चाहिए। He should be snarling around house, अब घरों के आसपास स्नार्लिंग माने होता है गुर्राना या चिल्लाना। Around houses at the jungle edge, वह जंगल के किनारों में रहते हुए भी घरों को आतंकित करता है या गांव वालों को आतंकित करता है। वो गुर्राता है और उन्हें डराने की कोशिश करता है। Baring his white fangs, baring माने दिखाता है, his white फेंज अपने सफ़ेद सफ़ेद दांतों को, हिज क्लैप्स माने अपने पंजों को, टेरराइजिंग द विलेज और गांव वालों को आतंकित करता है या गांव वालों को डराता है। ये खुले बाग की बात कही गई कि यदि वो खुला है तो वो स्वतंत्र रूप से कुछ भी करता है। आगे देखिए, but he locked in a concrete cell, लेकिन जब उसे एक सीमेंट की दीवार के अंदर या फिर उस जब उसे कैद कर दिया जाता है, तो हिज स्ट्रेंथ बिहाइंड बार, तो उसकी जो शक्ति होती है वो पिंजड़े के पीछे चली जाती है या सलाखों के पीछे बंद हो जाती है। बार का मतलब होता है सलाखें। इस snarling the length on his cage, स्टाइलिंग माने शान के साथ चलता है, the length माने लंबाई में, ऑफ his cage माने अपने पिंजड़े की, मतलब उसके पास जो भी पिंजड़े की लंबाई है, जितने भी कदम वो चल सकता है वो उतने कदमों को शान के साथ आगे बढ़ाता है, वो शान के साथ आगे चलता है। मतलब पिंजड़े में रहने के बाद भी उसके स्वभाव में कोई परिवर्तन नहीं होता। वो भले ही नीरस हो गया हो, उदास हो गया हो, परेशान हो गया हो, लेकिन फिर भी वो शान के साथ उतने कदमों को ज़रूर चलता है। इग्नोरिंग विजिटर्स, और उसे विजिटर्स मतलब देखने वाले या घूमने वाले जितने भी लोग होते हैं या दर्शक होते हैं, उनकी उसे कोई परवाह नहीं होती। लास्ट पैराग्राफ है, he hears the last voice at night, और वह अंतिम आवाज़ को रात में सुनता है। The patrolling car, जो कि पेट्रोलिंग कार की होती है, and starts with his brilliant eyes, और वो अपनी चमकदार आंखों से एक टक देखता है। क्या देखता है? एट द ब्रिलियंट स्टार, चमकते हुए तारों को एक टक देखता रहता है। उम्मीद करते हैं सभी बच्चों को अर्थ समझ में आ गया होगा। वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए मैंने आपको सिर्फ पॉइंट टू पॉइंट्स एक एक चीज़ें बताई हैं, एक एक चीज़ों की मीनिंग बताई है। उम्मीद करते हैं अर्थ आपको समझ में आ गया होगा। अब आपकी बारी है कि आप वीडियो को लाइक करें, एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर दें और कम से कम आप अपना नाम कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर लिखें। हो सकता है आपकी कोई समस्या हो, उस समस्या का समाधान हम आपको अगले वीडियो में दे सकते हैं। यदि आपकी कोई भी समस्या है शिक्षा को ले लेकर, अपनी क्लास को लेकर, अपने टॉपिक को लेकर, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, उसका समाधान आपको अगले वीडियो में ज़रूर मिलेगा। और एक ख़ास संदेश आपके लिए, हमारा उद्देश्य है कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे ऑनलाइन स्टडी करके एक अच्छी तैयारी कर सकें। अतः आप इस वीडियो को जितने अधिक से अधिक दोस्तों तक हो सकता है ज़रूर भेजें और सभी दोस्तों को कम से कम सब्सक्राइब करने के लिए और बेल आइकन को प्रेस करने के लिए ज़रूर कहें, ताकि मैक्सिमम छात्र हमारे द्वारा दी गई जो भी वीडियो हैं उनका नोटिफिकेशन पाएंगे और उससे वो अपनी निःशुल्क एजुकेशन प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद।